नमस्कार मंजू केंटीन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे सांबर तो सांबर बनाने के लिए सबसे पहले हम आधा कप अरहर डाल को धोकर भींगोकर एक घंटे के लिए रख देंगे दो चमच इमली को भी पानी में भींगो के रख देंगे सब्जी में हम कुछ हरी स टमाटर यह सब ले लिया है और सारे सब्जीयों को अच्छा दो कर काट लेंगे अगर दाल जो भींगों के रखेते उसमें थोड़ा दो इंच का आध्रा कर टुकड़ा और दो हरी मिर्स मिलाकर थोड़ा पानी डाल कर थोड़ा दरदरा पीस लेंगे अब कुकर में पीसा ह कर देंगे ऐा नुसर नमां आप हलती पावडर और एक लीठर के करी पानी डाल कर दोची ती लगा कर लेंगे अब हम तर्का की तारी करते हैं तो इसके लिए कढ़ाई ले लेंगे कड़ाई में दो चंमास रिफाइंड ओल करम करेंगे उसमें वन टीस्पून शर्शों के दाने तड़काल लेंगे थेश्बा दाल देंगे टोड के डाल डेंगे अच्छा पकने दाल सबजी सब न के तयार था उसको भी इसमेंट कर देंगे और इसको फिर और लेंगे V5 मिनट के करी अच्छा हमारा जाएगा और यह सांबर नदेंग सिंडी हो एक कप अरहर दाल दो कर साफ पानी में बिंगो कर आदे गंटे के लिए रख देंगे इमली का पल्प पानी डाल कर भींगो कर रख देंगे एक टुकड़ा कदू घिया तो सेजन का डंडा एक गाजर एक वैगन दो टमाटर एक टुकड़ा अध्रक्का रिमीर ले ले लेंगे सभी सबजियों को दो कर चील कर चोटी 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 टुकड़ों में काट लेंगे अड़ार दाल को कूकर में डालेंगे एक लिटर पानी डाल देंगे हल्दी पाउडर नमक डाल कर कूकर को बंद करके डाल पकाल लेंगे तड़ाई जरम करेंगे रिफाइन ओल डालेंग दो तमातर कटकर ढाल देंगे, तॉपट हो जाएगा, कटे हुँए सारे सब्जी ढाल देंगे, धग कर पकाएँगे, जलाते रहेंगे, समध कासमीरी लाल मिर्च दाल देंगे, दो चमत सांबर मसाला पावडर देंगे, धग कर पकाना है, जब यह थोड़ा अच्छा पक जा डाल सब्जियों में मिला देंगे जरूरत के हिसाब से पानी डालेंगे उबाल आने देंगे स्लो फ्लेम पर करके पांच मिनट के लिए बलते हुए पक जाएगा तो सांभर बनकर रेडी हो जाएगा कटे हुए धनिया पत्ती से गार्निसिंग करेंगे